एक iPhone 15 pro max के दाम में आपको दो iPhone 15 देखने को मिल सकते हैं। आखिर इतनी ज़्यादा कीमत क्यों कर दी है? आईफोन इतने ज़्यादा महँगे होने के बावजूद भी आखिर बोरिंग क्यों है? चलिए पता लगाते हैं। देखो, सबसे पहले बात करते हैं, इस बार आईफोन के अंदर कुछ मेजर चेंजेस हुए हैं और उस मेजर चेंजेस के बारे में अगर मैं बात करने जाऊँगा तो आप लोग बोलोगे क्या सच में ये मेजर चेंजेस है? चलो सबसे पहले तो Pro मैक्स और Pro मॉडल की बात कर रहा हूँ, क्योंकि सबसे बड़े चेंजेस इन्हीं में हुए रेगुलर iPhone 15 में उतने बड़े चेंजेस नहीं हुए जितनी हम एक्सपेक्टेशन कर रहे थे। Pro मैक्स और Pro के अंदर बात करें तो इस बार आपको टाइटेनियम फ्रेम देखने को मिलेगी। यहाँ पे टाइटेनियम मटेरियल की खास बात यह रही कि इससे आईफोन लाइट वेट हो गया। मतलब iPhone 15 Pro Pro Max iPhone 14 Pro Pro Max से लाइट वेट होंगे, इससे ज़्यादा ड्यूरेबल भी होंगे, स्क्रैचेस भी कम आएँगे और ऊपर से टाइटेनियम की थर्मल कंडक्टिविटी लो रहती है, जिस कारण से आपका आईफोन गर्म नहीं होगा। और ऑब्वियसली एक सुपीरियर मटेरियल है और one of the most expensive material है। इस वजह से आईफोन की जो कीमत है उसके अंदर एक इंक्रीमेंट आया। इसके साथ ही बात करें तो iPhone 15 Pro सीरीज़ के अंदर आपको नया Apple का A17 Pro bionic processor देखने को मिलेगा। ये प्रोसेसर 3 nm की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। TSMC के द्वारा निकाला गया पहला ऐसा प्रोसेसर जो मार्केट में आ रहा है 3 nm वाला, और 3 nm की टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस होती है और उस पर प्रोसेसर बना पाना महँगा पड़ता है। इसके साथ ही डिस्प्ले के अंदर कोई मेजर चेंजेस नहीं है, लेकिन पीक ब्राइटनेस 2000 निट्स की पहुँच चुकी है। वही डायनामिक आइलैंड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके साथ ही हम लोग एक्सपेक्टेशन लगाकर बैठे थे यूएसबी Type-C port का आना, वो भी आईफोन के अंदर आ गया। iPhone 15 Pro और Pro Max के अंदर USB 3 बेस्ड आपको USB Type-C port आपको देखने को मिलेगा। और वही बात करें इस बार जो Pro Max मॉडल है, वहाँ से आपको 128 जीबी मॉडल गायब कर चुकी है Apple, और वन लाख सिक्सटी थाउज़ेंड से जो मॉडल स्टार्ट हो रहा है ना, उसके अंदर आपको बेस स्टोरेज 256 जीबी देखने को मिलेगी। लेकिन फिर भी iPhone 15 Pro और iPhone 15, 15 Plus इनके अंदर 120 जीबी का एंट्री लेवल ऑप्शन उन्होंने यहाँ पर अभी भी रखा है। इसके साथ ही कैमरास में 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, जिसके अंदर 4 इन 1 पिक्सल बिनिंग का यूज करके 12 मेगापिक्सल की फोटोग्राफी ले पाएगा, लेकिन 2 इन 1 पिक्सल बिनिंग भी कर पाएगा, जिस कारण से आप 24 मेगापिक्सल की फोटोग्राफ्स ले पाएँगे, जो कि काफी ज्यादा शार्प यहाँ पर हो सकती है। यानी कि कैमरा के सॉफ्टवेयर, एचडीआर की प्रोसेसिंग, पोर्ट्रेट्स, इनको इंप्रूव किया गया है। लेकिन 15 Pro Max के अंदर इन्होंने यहाँ पे 5x का ऑप्टिकल जूम डाला है, जिसके अंदर टेट्रा प्रिज्म को यहाँ पर यूज किया गया है, लेकिन Pro मॉडल के अंदर ये फीचर को अवेलेबल नहीं करवाया गया। बात करें तो ये कुछ मेजर चेंजेस हैं iPhone 15 Pro और Pro Max के। लेकिन आईफोन की जो लाइनअप रहती है 15, वो India में बन रही है, लेकिन जो Pro और Pro Max है वो India में नहीं बन रहे। शायद इसी वजह से इनकी कीमत पे असर पड़ा है। और जहाँ हमें लग रहा था कि पुरानी कीमत रिपीट करेंगे, वो रिपीट India के कंटेस्ट में इन्होंने नहीं करी है। आज भी iPhone 15 Pro और Pro Max USA में तो उसी कीमत पर लॉन्च हुए, लेकिन India में इनकी कीमत सच में काफी ज्यादा हो चुकी है। खासतौर पर Pro Max मॉडल जो वन लैख सिक्सटी थाउज़ेंड से स्टार्ट होता है। जबकि बात करें iPhone 15 Pro, वो यहाँ पे लगभग वन लैख थर्टी फाइव थाउज़ेंड से स्टार्ट हो रहा है। खैर, ये एक चीज है यहाँ पे। इसके साथ ही बात करें तो iPhone 15 के अंदर क्या चेंजेस है। देखो iPhone 15 का India में प्रोडक्शन शुरू हो चुका है, इतना हमें पता है। और एक बेनिफिट यहाँ पर मिला है कि iPhone 15 की प्राइसिंग के अंदर इंक्रीमेंट किया है। iPhone 15 128 जीबी का बेस मॉडल अभी भी शुरू हो रहा है एट्टी थाउज़ेंड रुपीज से और iPhone 15 Plus शुरू हो रहा है नाइन्टी थाउज़ेंड रुपीज से। मतलब प्राइसिंग देखा जाए तो इन्होंने iPhone 15 की प्राइसिंग तो लास्ट टाइम की मैच कर दी, लेकिन इंप्रूवमेंट क्या क्या लेकर आए हैं। देखो सबसे पहले तो डिस्प्ले के अंदर आपको डायनामिक आइलैंड देखने को मिला है, लेकिन डिस्प्ले अभी भी 60 हर्ट्ज है iPhone 15 और 15 Plus का। 120 हर्ट्ज डिस्प्ले इन्होंने मेंटेन कर रखा है अपने से Pro और Pro Max मॉडल में। वहीं बात करें iPhone 15 के अंदर जो डिस्प्ले है वो भी 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस अचीव कर सकता है, वो एक इंप्रूवमेंट है। 48 मेगापिक्सल का कैमरा अभी भी इन्होंने iPhone 15 में डाला है, जो कि 24 और 12 मेगापिक्सल में आउटपुट ले पाएगा, लेकिन कोई टेलीफोटो जूम लेंस नहीं है और मैक्रो फोटोग्राफी भी आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस यहाँ देखने को मिलेगा। प्रोसेसर में Apple की ए सिक्सटीन बायोनिक को इंट्रोड्यूस किया गया, जो लास्ट ईयर के iPhone 14 Pro के अंदर दिखाई गई थी, और उस बायोनिक प्रोसेसर का बेनिफिट यहाँ पर यह कि आपको वैसी परफॉर्मेंस, वैसी सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर जो यूएसबी Type-C port भी डाला गया वो भी यूएसबी 2 की स्पीड का डाला गया, यूएसबी 3 भी Pro मॉडल्स के अंदर ही रिजर्व कर रखी है उन्होंने। और यहाँ पे कलर इन्फ्यूज्ड ग्लास बैक को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया। That set यही कुछ चेंजेस है जो iPhone 14 को 15 से थोड़ा अलग बनाते हैं। और ये देख के एक बात बता सकता हूं मैं आप लोगों को, Apple का प्लान ऐसा है कि आईफोन की 15 लाइनअप को और 15 Pro के अंदर एक डिफरेंस क्रिएट कर दो, मतलब इतना बड़ा यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट कर दो कि लोग जो है ना, अगर किसी को अगर थोड़ा ज्यादा बेटर प्रोडक्ट चाहिए तो उनका Pro मॉडल ही जाकर ले, क्योंकि उसके अंदर हर मामले में बेटर चीज देखने को मिलेगी। ए सेवनटीन Pro प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर को प्रो ग्रेड लेवल का जीपीयू उन्होंने कहा है, एक बेटर बिल्ड देखने को मिलेगी, टाइटेनियम यूएसबी के साथ स्पीड ज्यादा देखने को मिलेगी, डिस्प्ले बेटर है, कैमरा बेटर है, Pro Max में तो जूम भी बेटर कर दिया। लेकिन वहीं देखा जाए तो iPhone 15 के अंदर सारी चीजें में ऐसा लगता है कहीं ना कहीं इतने ज्यादा कट डाउन कर रहा है iPhone 15 के अंदर कि देख के लगता है कि Pro मॉडल में ज्यादा चीजें मिल रही है, लेकिन 15 मॉडल वही थोड़ा सा बोरिंग हो गया। लेकिन फिर भी मेरे को लगता है कि iPhone 15 मार्केट में चल जाएगा, खास तौर पे अपने डायनामिक आइलैंड के कारण। डायनेमिक आइलैंड भले ही गिमिक हो, लेकिन ये फीचर की डिमांड है मार्केट में। और अब मेरी बात माने ना माने, लेकिन iPhone 14 Pro के बिकने का मेन रीजन ये कि उसमें डायनामिक आइलैंड था। वही बात करें iPhone 15 में डायनामिक आइलैंड, उसका बेटर कैमरा और यूएसबी Type-C port, ये तीन ऐसी चीजें होंगी जो उसको यहाँ पे बिकने में मदद करेगा। लेकिन देखने वाली बात है कि जितना बड़ा डिफरेंस ये लोग क्रिएट करते जा रहे हैं नॉर्मल आईफोन और अपने Pro मॉडल के अंदर, वो धीरे धीरे काफी बड़ा होता हुआ जा रहा है। मेरे को लगता है कहीं ऐसा नहीं हो कि Pro मॉडल और नॉन Pro मॉडल के बीच में इतना बड़ा डिफरेंस हो जाए कि Apple को बीच में एक और आईफोन यहाँ पे उतारना पड़ जाए। यहाँ तक कि एक और बात यहाँ पे नोटिस करी, Apple ने सीधे अपना ए सेवनटीन Pro प्रोसेसर को निकाल दिया, कोई ए सेवनटीन को नहीं निकाला।
हो सकता है कि अगले साल ये जो अपना ए सेवनटीन चिप है ये लोग अपने नए iPhone 16 के अंदर इंट्रोड्यूस करें। लेकिन फ़िलहाल के तौर पे बात करें तो Apple का एक अटेम्प्ट है यहाँ पे कि किस तरीके से ऑलरेडी एग्जिस्टिंग चीज़ों को थोड़ा सा बेटर किया जाए। और इस साल के आईफोन में ये बात यहाँ पे दिखती है। पहले वाले वर्जन को लिया गया और उनके अंदर कुछ रिफाइनमेंट्स करे गए हैं। सबसे जो बड़ा चेंज था यूएसबी Type-C port का आना, वो एक काफ़ी अच्छा चेंज है जो मेरे को यहाँ पे लगा। लेकिन डेफिनेटली इसका जो क्रेडिट होता है ना, वो यूरोपियन यूनियन को जाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो लॉ स्टैंडर्ड सेट करे थे, उनके कारण Apple को यूएसबी Type-C port डालना पड़ा यहाँ पे। क्योंकि अगर वो लॉ यहाँ पे सेट नहीं करते तो आज भी लाइटनिंग पोर्ट आ रहा होता है यहाँ पे। तो ओवरऑल बात करें तो आप लोगों से एक सवाल रहेगा कि आप लोग किसके ऊपर आने वाले समय में वीडियो देखना चाहोगे? क्या iPhone 15 pro, pro max या 15 या 15 Plus? आप लोग अपना जो ओपिनियन है नीचे कमेंट के अंदर यहाँ पे बता सकते हैं। और हाँ, टेक की दुनिया के थोड़े से डिफरेंट टाइप के वीडियोस अगर आप लोग को पसंद है ना तो सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.